Hello my dear friends, जैसे कि आप देख पा रहे हैं अभी मेरे पास में ये Wacom One जो है ये डिस्प्ले ग्राफिक्स डिस्प्ले टैबलेट है और इसको मैं जो यूज कर रहा हूँ तो अभी OBS के साथ में यूज कर रहा हूँ। और जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर ये सभी कुछ डिस्प्ले हो रहा है, जैसे कि साथ में देख सकते हैं कि monitor भी है, तो ये monitor है और monitor पर भी वो सेम डिस्प्ले है। तो इसके लिए मैंने क्या किया हुआ है, यहाँ जो पहली एक वीडियो थी उसमें दिखाया था कि एक HDMI जो स्प्लिटर है उसको यूज किया है। तो HDMI जो स्प्लिटर है वो ये है। तो जो CPU है, CPU की जो आउटपुट है उसको ये स्प्लिट करता है। तो यहाँ इसके मैं ये क्या यूज़ कर रहा हूँ, जैसे ये मेरा monitor का है और ये यहाँ पर डिस्प्ले का है। तो सामने देख पा रहे हैं जैसे कि आप ये monitor और monitor के बाद में ये यहाँ मैं जो है जो डिस्प्ले टैबलेट है वैकोम का, Wacom One इसका मॉडल है, तो उसको यूज कर रहा हूँ। तो ये एक्चुअली डिस्प्ले है और जो दूसरा जैसे कि आप देख पाते हैं कि ये यहाँ पर इसको बोलते हैं pen tablet जो नॉर्मल है। और क्या डिफरेंसेस हैं और कहाँ किस पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो डिस्प्ले है ये बेटर है, उसको खुद ही आप जज कर पाएंगे। तो यहाँ मैं कुछ सॉफ्टवेयर यूज करूँगा, उन सॉफ्टवेयर के थ्रू देख लेंगे कि which one is more comfortable. So सबसे पहले मैं जो है ये यहाँ पर onenote use करता हूँ। तो यहाँ onenote जब मैं यूज कर रहा हूँ तो you can clearly see कि जो पॉइंट है about to the OneNote या जैसे भी है, तो यहाँ मैं केवल जो फोकस करूँगा, जो फर्स्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट है that I will focus only on this monitor. तो यहाँ मैं सेलेक्ट कर लूँगा एक ये थिक थोड़ा सा रेड कलर का, और या जो कलर आप चॉइस करना चाहें, जितना थिकनेस करना चाहें उतना आप ये थिकनेस यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। सो ये फीचर अवेलेबल है। सो यहाँ फर्स्ट पॉइंट जो मैं ऑब्जर्व करता हूँ कि one will focus only on the display जहाँ आप लिख रहे हैं। तो अभी देख रहे होंगे कि आप ये कुछ अगर आवाज़ आप तक पहुँच पाई, ये when I am writing so some kind of disturbance you had observed. Actually angle जो है अभी मैं जो लिख रहा हूँ वो इस पर्टिकुलर एंगल पर लिख रहा हूँ। यहाँ जो एंगल ऑफ the pen और ये जो सरफेस है ऑफ the display, उसके बीच आप एंगल देख सकते हैं कि वो कितना कम है, वो 15, 20, 25 डिग्री या इसके आसपास रहेगा तो तब ये आवाज़ आएगी। और उसका रीज़न क्या है कि ये जो ग्राफिक्स टैबलेट है उसके यहाँ पर ये बैक साइड में लैग दी है, जिससे कि जब लिखें तो वो कंफर्टेबल रहे।
आवाज़ तब नहीं आएगी जब आप इसको ये इस एंगल पर रखेंगे पेन को। तो एक तो ये रहा कि जो कितने एंगल तक ये कोई पेन लिख सकता है किसी, जब आप इसको बेंड कर रहे हैं, राइट। और दूसरा, अगर कंफर्टेबल मोड में चलना है तो आप इसको थोड़ा सीधा रखेंगे, ऑब्वियस है, या फिर जो लेग है उसको आप फोल्ड कर देंगे और उस तरीके से ये फिर जो है आपका मैनेज हो जाएगा। तो एक जब हम बात कर रहे हैं angle of the pen, right, और जो आपका फोकस है वो ओनली ये जो स्क्रीन है, डिस्प्ले स्क्रीन है, इसी पर है, क्योंकि आपको यहाँ पर विजिबल हो रहा है सभी चीज़। तो जैसे कि नॉर्मल जो graphics tablet है उसमें क्या होगा कि जब हम यहाँ लिखते हैं तो मोस्ट ऑफ the time जो है वो monitor की जो स्क्रीन है उस पर फोकस रहता है, तो उतना क्लैरिटी के साथ में और उतना वो एक्सप्लेनेशन क्लियर नहीं हो पाता है। तो मोर जो एक्सप्लेनेशन है you can give through this one, ये जो डिस्प्ले टैबलेट है। तो टीचिंग के टाइम पे जो आपका ये डिस्प्ले है, it is more helpful as compare to the जो अर्लियर वन जो graphics pen tablet है। तो ये जो है डिस्प्ले का ये ज़्यादा कंफर्टेबल है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि जो भी मैं कुछ लिख रहा हूँ वो ऑलमोस्ट लाइन के अंदर है। अगर मैं कोई इक्वेशन भी इस तरीके से लिखता हूँ तो वो भी ऐसे ही रहेगी, राइट, क्योंकि मुझको पता है और ये यहीं पर ही लाइन दिख रही है, तो ये सब कुछ साथ में रहेगा। अगर मुझको कोई सर्कल ऐसे डिज़ाइन करना है या ड्रा करना है तो I can basically draw here. तो ये तो onenote के फीचर हैं। तो साथ में ही मैं आपको अभी एक दूसरा जो सॉफ्टवेयर है उसको यूज करता हूँ। ये क्लासरूम प्रेजेंटर है। तो क्लासरूम प्रेजेंटर में जब मैं यहाँ एक पेन सेलेक्ट कर लेते हैं, वाइट कलर या येलो कलर, सो यहाँ पर भी मैं येलो कलर जब लिख रहा हूँ तो जब बहुत ही ज़्यादा मैं प्रेस करूँगा तो उस टाइम पे इसका जो थिकनेस है वो ऑब्वियस है कि ज़्यादा होगा, और नॉर्मल जो है तो अभी ये जो आवाज़ है ये स्क्रीन और इसके बीच की है पेन की, तो उसकी थिकनेस, उसका जो बेंडिंग है एक्चुअली वो ज़्यादा है, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से। लेकिन यहाँ भी विजिबिलिटी जो है आपके का जो फोकस है that is only on the screen. So because of that you had focused here and you are writing, so everything basically so much is smooth as compared to that one. So you don't need to look here and there like in the pen tablet. So you are just focused on the display, and because of that whatever explanation is you are giving, तो वो ज़्यादा कंफर्टेबल है, वो ज़्यादा इजी है, right. So like if you will draw here this one or like this or M, or there are so many points actually for the explanation if you have to draw this. So and that's visibility. एक पॉइंट ये आया कि जब मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ तो I have just focused only on this screen. ये जो डिस्प्ले स्क्रीन है, जो नॉर्मल pen tablet है उसमें क्या है कि हम लोग यहाँ पर लिखते हैं, हाथ को प्रैक्टिस कराना पड़ता है पहले यहाँ पर लिखने के लिए, और फोकस जो रहेगा वो monitor पर रहता है। जैसे कि मैं पिछली वीडियोस में भी ये शो कर चुका हूँ पहले जो ये सिंपल pen tablet था। लेकिन ग्राफिक ये जो डिस्प्ले pen tablet है इसमें ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसमें ये जस्ट फोकस्ड है यहाँ और काफ़ी कंफर्टेबल है उसके, तो इजीली जो भी लिखना है वो सीक्वेंस में लिखा जा सकता है। आप एक पार्ट उसके डिवाइड कर सकते हैं पेज के। तो ये तो पॉइंट रहा जो मेरे पास में सॉफ्टवेयर है, onenote है या फिर ये क्लासरूम प्रेजेंटर है। लेकिन आपके पास में जो है उसको किस तरीके से लिखते हैं या कैसे आप करेंगे, that is your point. तो अब ये नेक्स्ट जो है पॉइंट, ये about to the PowerPoint presentations का है कि अगर आपको पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन है तो आप यहाँ से एक पेन सेलेक्ट कर लेंगे और जो भी कलर आपको अच्छा लगता है उस कलर को, तो यहाँ मैं सपोज किया इस कलर को सेलेक्ट करता हूँ। तो इन your explanation जो PPT आप टीच करते हैं, for an example here whenever I basically give my presentation about to the research publication, at that time basically I use this slide. So उसी में से एक ये स्लाइड यूज किया है। So अगर सपोज किया मुझको ये predatory and clone journals I have to explain, or if I have to mark or underline anything, so I have just focus only on the PowerPoint presentation, right? And I can explain anything by this way. Or suppose I have drawn something here and I have to write some equation, so it is more comfortable, right? And you can highlight any point, you can explain anything or by writing anything.
And flow you can observe, and any other things which you feel that this will be the point. So there are some points, suppose you have to explain some points, so you can explain in a systematic way. For an example, journal ask for submission rather than publication fee. So there are so many journals actually, they don't ask publication fee, they ask submission fee. So first of all, whether your article is published or not in that journal, but they usually ask submission fee instead of the publication fee. Publication fee means that after the acceptance of the paper, they will publish into the journal, and that fees basically, if they charge article processing charges, that basically comes through this one, this segment, right? So this is the point of the graphics display, because everything is in your hand, and you can basically freely you can talk, or anything you can display basically, or any picture. Suppose this is any picture, and one have to highlight one small point or anything. So you by this way actually you can draw or you can write with some an example in the side of the PPT, your PPT, right? So there are so many things to explain about to the display. Wacom One display is related to the teaching, जो teachers perspective है उस point of view से जो ये Wacom One graphics tablet आप देख रहे हैं, तो इसके क्या फीचर हैं और जो दूसरा नॉन ट्रेडिशनल है उसके क्या फीचर हैं। तो ये डिफरेंस यहाँ I had just try to show, और I come on to the जो OBS है। तो OBS पर ये सारा जो आप देख पा रहे हैं, ये I just managed on the OBS, और मैं यूजुअली लाइव स्ट्रीमिंग या रिकॉर्डिंग जो करता हूँ वो OBS पर ही करता हूँ। I hope ये जो ग्राफिक जो डिस्प्ले टैबलेट है जो अभी आप देख पा रहे हैं, ये आपको सूट किया होगा। आप मेरी डॉटर ने कुछ, वो काफ़ी छोटी है अभी फोर्थ क्लास में, कुछ वीडियोस उसने बनाए और उसका जो व्यूज़ है वो उन वीडियोस में शेयर किया है। And here from my point of view, Wacom One is best for the teaching purpose, because I am a teacher, and from that point I can say this type of जो टैबलेट, जो ये डिस्प्ले टैबलेट्स हैं are more comfortable for the teachers. और डिस्क्रिप्शन में एक लिंक गिवन है, आप उसको विजिट कर सकते हैं और जिस प्लेटफॉर्म पर भी आपको रीजनेबल प्राइस में मिलता है तो you can buy that one. So this was all about to the Wacom One. Thank you for watching this video, and if you have any question you can ask about it, right? So thank you once again.